Hello friends, welcome to study with Dev. Study with Dev YouTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे RHS BSc nursing entrance exam की जो काउंसलिंग होने वाली है, काउंसलिंग के बारे में हम बात करने वाले हैं। कुछ ब्रीफली बात करेंगे काउंसलिंग कब तक होगी और एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपको फटाफट फटाफट से आपको बता देंगे। फिर बाकी आपके जो कुछ कमेंट्स हैं, जो आपने एक वीडियो में बहुत सारे कमेंट्स किए हैं, उन कमेंट्स का जवाब देने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। क्या क्या कमेंट्स है और उनके बारे में हम बारे पूरी बात करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों, आपका भी कोई डाउट है और आप भी चाहते हो कि आपका कमेंट का आंसर नेक्स्ट वीडियो में लिया जाए तो आप सभी कमेंट करिएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट करिएगा, आपके सभी कमेंट्स उठाए जाएंगे, ठीक है। तो आप सभी कमेंट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में जाकर, कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट कर सकते हो। तो कमेंट जरूर करिएगा, कमेंट करने से आपके कमेंट का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। RHS की काउंसलिंग है जो आज नोटिफिकेशन आने की संभावना है, आज है उन्नीस फेब, आज नोटिफिकेशन आने की संभावना है। अगर आज नोटिफिकेशन नहीं आता है तो थोड़ा सा मुश्किल होगा कि कब आएगा ये कहना, लेकिन आज नोटिफिकेशन आने की पूरी संभावना है। मेन जो आपका टारगेट फंसा हुआ है वो CHO का एग्जाम फंसा हुआ है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर फंसा हुआ है। ये एग्जाम आपको आज से नहीं बल्कि ये ये एग्जाम आपको काफ़ी टाइम से परेशान कर रहा है। लेकिन आप क्या कर सकते हैं, पच्चीस तारीख को इस एग्जाम का पूरा काम खत्म हो जाएगा, तो फिर वो सब, फिर उसके बाद आपकी जो भी प्रोसेस है वो फटाफट से कंप्लीट करवा दी जाएगी। लेकिन पच्चीस तारीख तक ऐसे डिस्टर्ब चलता ही रहेगा जहां तक पॉसिबिलिटीज है वहां तक, ठीक है। ये बात आप ध्यान रख लेना। CHO का एग्जाम कंडक्ट होगा, उसी के बाद आपका बीएससी नर्सिंग उससे पहले आ जाएगा, लेकिन यहाँ तक जब तक एग्जाम कंडक्ट नहीं होता है तब तक आपको परेशान होना पड़ेगा। तो आज नोटिफिकेशन आने की संभावना है, उन्नीस फेब है आज, आज नोटिफिकेशन आने की संभावना है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो रहेगी वो आप सभी को पता है, जनरल कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो, मेल कैंडिडेट हो, जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो और मेल कैंडिडेट हो, जनरल और मेल और फीमेल की मैं यहाँ पर बात करूंगा, मेल कैंडिडेट हो अगर आपके 68 प्लस है, 68 प्लस है और आपके फीमेल हो 64 प्लस है तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हो। ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो 65 है और आपके नंबर 62 फीमेल हैं तो इतना। और अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपके नंबर आ रहे हैं कितने, 64 प्लस, ठीक है, मेल कैंडिडेट और फीमेल के लिए 61। आप सभी कमेंट देख के जाना, आपका कमेंट भी मैं उठाऊंगा और आप कमेंट करिए, जितना ज़्यादा हो सके उतना कमेंट करिए, आपका रिप्लाई मिलेगा आपको, ठीक है। एमबीसी कैटेगरी से हो आप और आपके नंबर आ रहे हैं पचपन प्लस और आप फीमेल हो तो चालीस प्लस। ये कट ऑफ मैं बता रहा हूँ, एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं आपको बता रहा हूँ जो किसी न किसी गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिल जाएगा इतनी कट ऑफ के तहत। बाकी एक कैटेगरी बच जाती है एस टी, एस टी के अगर आप मेल कैंडिडेट और छप्पन नंबर आपके हैं और फीमेल कैंडिडेट हो तिरपन नंबर आपके हैं तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज अवश्य मिल जाएगा। तो ये कट ऑफ आप मानकर चलिएगा, ठीक है।
अब चलते हैं हम आपके कमेंट्स बॉक्स की ओर। कमेंट में आपके जो एक वीडियो था मैंने अभी दो तो बच्चों पढ़ाई में डाउट आते हैं, सोल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है Doubtnut App. जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फ़ोटो खींचो, क्रॉप करो, 5 सेकंड के अंदर अंदर उसका Video solution मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठवीं से बारहवीं IIT-JEE या NEET का हो या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan और State Board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ Doubtnut App पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है नौवीं से बारहवीं IIT-JEE NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेज, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों के बच्चे लिख रहे हैं रैंक फर्स्ट। तो आज ही Doubtnut App इंस्टॉल करो और अपने सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ। दो कल ही वीडियो डाला था, उसी वीडियो के कमेंट्स से ये जीएनएम से रिलेटेड वीडियो डाला था मैंने, उसके कमेंट बताऊंगा मैं। तो देखते हैं इसमें क्या है। सबसे पहला जो कमेंट आ रहा है वो कमेंट है प्रियंका भास्कर का। तो इनका है कि 68 परसेंटेज पर मेरा गवर्नमेंट में हो जाएगा क्या? देखो दोस्तों, या जो भी है आप, आपको मैं बताता हूँ कि इस बार थोड़ा गवर्नमेंट में होना मुश्किल है। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है इतने कम परसेंटेज पर नहीं हो सकता। रीजन आप सभी लोग जानते हो, इस अभी कोविड, कोविड टाइम चला था, क्या चला था? कोविड टाइम चला था, एक मिनट, अभी कोविड टाइम चला था। तो कोविड टाइम में राजस्थान में मैक्सिमम, राजस्थान में जो 2021 वाला बैच था, 2021 वाला बैच था, इसमें क्या किया था? 2021 वाले बैच में क्या किया था आप सभी लोग जानते हो, बे बेझिझक के कि सभी को प्रमोट कर दिया गया था और प्राइवेट स्कूल वालों को, प्राइवेट स्कूल वालों को अच्छी परसेंटेज बनी थी, जो पढ़ने वाले नहीं थे उनके भी 80 प्लस परसेंटेज बनी थी, बहुत ज़्यादा ज़्यादा परसेंटेज बनी थी। तो थोड़ा सा आपका चांसेज मुझे नहीं लगता कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। ओके, एग्जाम नहीं होगा तो रिजल्ट और काउंसलिंग किस बेस पर होगी? देखो पीआर जो आप पूछ रहे हो आपका क्वेश्चंस भी जायज है और आपकी बात भी सही है बिल्कुल, काउंसलिंग किस बेस पर होगी, लेकिन काउंसलिंग ट्वेल्थ के परसेंटेज और टेंथ के परसेंटेज के आधार पर ही शायद ये लोग बनाने वाले हैं। तो आप सभी लोग टेंथ और ट्वेल्थ दोनों की परसेंटेज शायद कंसिडर कर सकते हैं। मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज होती है हर बार ट्वेल्थ की करते हैं, लेकिन इस बार हो सकता है क्योंकि कोरोना की वजह से जो प्रमोट वाले सर्टिफिकेट थे, प्रमोट की वजह से आपको टेंथ की परसेंटेज शामिल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है। एमपी वाले भर सकते हैं क्या? जी हाँ, शीतल शर्मा एमपी वाले भी आपके, शीतल शर्मा एमपी वाले भी फॉर्म भर सकते हैं। किसका? बी जीएनएम का, राजस्थान जीएनएम का। भानु जाट जीएनएम में मेरा हो जाएगा क्या? गवर्नमेंट कॉलेज में हो जाएगा क्या? बायो स्टूडेंट्स हूँ से हूँ 79 फीमेल 2019 में पास किया था। देखो आपने 2019 में पास किया है तो आपको पॉसिबिलिटीज है, शायद हो सकता है 2020 वालों के, 2020 वालों के लिए, 2019 वालों के लिए और 2021 वालों के लिए अलग-अलग तरीके से काउंसलिंग करवाई जाएगी। अलग-अलग इनका काउंसलिंग का रूल रहने वाला है। जहाँ तक मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज है वो अलग-अलग रहेगी, तो आपका हो जाएगा। ठीक है, अगला है सर मेरा सब्जेक्ट बायोलॉजी से 88 है, एसएमएस मिलेगा। देखो अन, अनुज कुमार एसएमएस तो आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि आप सभी को पता है इस बार मैक्सिमम स्टूडेंट्स के 95 प्लस है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको वो तो 100 नहीं दिया गवर्नमेंट ने, क्यों पता नहीं, पर 100 भी देने का प्लान किया था। 95 प्लस 90 अबाउ भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, अगर वो काउंसलिंग करवाएंगे तो उनको एसएमएस मिल जाएगा, अगर चांसेज बनता है। फिर भी चांसेज है लगभग 10% चांसेज, ज़्यादा नहीं, 10% चांसेज आपका रहने वाला है। अंकिता, मेरा 66 है, क्लियर किया है T S P P S T से, ठीक है। 2019 में अगर आपने पास किया तो आपकी पॉसिबिलिटीज़ बन रही हैं। गवर्नमेंट के लिए ओबीसी मेल कट ऑफ क्या रहती है? गवर्नमेंट के लिए OBC male cut off Rahul Punia हर साल बहुत ज़्यादा ये नहीं रहती थी, 72 73 के आसपास रहती थी, लेकिन इस बार आपकी जो ये ये कट ऑफ है ये लगभग डायरेक्ट 10 नंबर या 18 नंबर बढ़ने वाले, प्लस 18 होने वाले, लगभग 90 के आसपास इस बार जाने वाली राहुल। परसराम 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 परशुराम परसराम 88 परसेंटेज पर ईडब्ल्यूएस गवर्नमेंट मिल जाएगा क्या? पॉसिबिलिटीज़ हैं, कम है, बट पॉसिबिलिटीज़ है लेकिन कम है। सर मेरे 77 परसेंट है, एससी फीमेल और कोविड से पहले पास की थी, एसएमएस मिल जाएगा क्या? अगर रूल अगर अलग लगता है 2000 सचिन कायरवाल 2019 से अलग रूल अगर आपका लगता है तो आपको मिल जाएगा जयपुर वाला कॉलेज, बाकी कोई कंफर्म नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज़, आप 2000 बॉयज़ हो, दूसरी गलती आपकी है कि आप बॉयज़ हो, इस वजह से भी थोड़ा पॉसिबिलिटीज़ कम है, क्योंकि 80 परसेंट सीट्स फीमेल के लिए है, 20 परसेंट सीट ही बॉयज़ के लिए होती है, तो एस एम एस की नहीं बोल सकते हैं। नो चांस, हाँ सही है, वह चांस बहुत कम है। सर आरपीएमसी से डिप्लोमा करना सही है या गलत? आरपीएमसी से डिप्लोमा करना मतलब है अपना तीन से चार साल बर्बाद करना, तीन से चार साल जो है बर्बाद करना, क्या होता है, बर्बाद करना होता है, लेकिन वो भी डिप्लोमा भी जरूरी होता है, इसलिए तीन से चार साल बर्बाद करना होता है आरपीएमसी। गलत, तीन साल, तीन साल से एक ईयर को एग्जाम जाए और मेरे दो साल के डिप्लोमा में छः साल लग गए। हाँ गोविंद बिल्कुल सही है, तीन से चार साल तो लग ही जाते हैं, आप छः भी बोलो, लेकिन तीन साल की तीन साल बोलूँगा। बीएससी नर्सिंग की काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी? जल्द ही आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया स्टार्ट होने वाली है, ठीक है राहुल। मंजू वर्मा, आ, सर मेरे 93 है, गंग, गंगानगर, गंगानगर का गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या? ओके आपको सिक्योर है, आपको मिल जाएगा, सौ परसेंट आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा गंगानगर, जो आप चाहते हो वही मंजू आपके। बट आपका सब्जेक्ट बायो होना चाहिए, बायो होना चाहिए, ना कि आर्ट्स कॉमर्स। सर मेरे 95 है, क्या मुझे एसएमएस कॉलेज मिल जाएगा क्या? एससी कैटेगरी से सिक्योर है अभिषेक, आपका मिल जाएगा आपको। फॉर्म फिल करना भी बताओ भाई, फॉर्म फिल करना मैं बता चुका हूँ राज, आप जाकर चैनल पर चेक कर लीजिए। सर जीएनएम की गवर्नमेंट कॉलेज कौन कौन सी है रिप्लाई में आपको जीएनएम कॉलेज की लिस्ट है बहुत सारी, 940 सीटें लास्ट ईयर थी, इस बार सीटें अगर इंक्रीज हुई होगी तो मैं आपको जल्द ही उनके बारे में डिटेल दे दूंगा।
ठीक है, वीडियो बनाओ, ओके जरूर जरूर VK nine seven five nine seven eight five आपको जरूर वीडियो मिलेगा। सर आपने आज का बोला काउंसलिंग का, देखो इसी तरह काउंसलिंग ना तो मेरे हाथ में है ना किसी के हाथ में। RUHS जब चाहेगा तब काउंसलिंग बताएगा, हम एक वो पॉसिबिलिटीज आपको बता सकते हैं कि कब काउंसलिंग होने वाली कब नहीं होने वाली, ठीक है। तो आज की थोड़ा सा पॉसिबिलिटीज है, देखते हैं फिर क्या होता है। कट ऑफ क्या रह सकती है गवर्नमेंट कॉलेज की। देखो आनंद बिजोलिया गवर्नमेंट कॉलेज की कट ऑफ थोड़ी हाई जाएगी, बायो वाले स्टूडेंट्स के लिए भी हाई जाएगी, क्योंकि इस बार कोविड वाले ने सबसे ज़्यादा गपला कर दिया है, तो कैंडिडेट करना चाहिए। जीएनएम के लिए सर आपकी बार जीएनएम के लिए एग्जाम कंडक्ट कराना चाहिए, बिल्कुल सही था, लेकिन आ, नहीं करवा रहा, राजस्थान स्वास्थ्य डिपार्टमेंट नहीं करवा रहा, तो इसका अपन कुछ नहीं कर सकते। सर हम यूपी से हैं, ट्वेल्थ में हैं, लास्ट ईयर कट ऑफ कितना गया था, इसके टोटल कितनी सीट्स है? टोटल 940 सीट्स है। लास्ट ईयर कट ऑफ ज़्यादा नहीं गया था, लेकिन इस बार कट ऑफ, इस कट ऑफ पर आपको कॉलेज शायद ही मिल पाए। दो हज़ार उन्नीस में ओबीसी फीमेल मिल जाएगा, अगर यही कट, अगर कट ऑफ का अगर रूल अगर वो लगाया जाता अंकिता, 2019 वालों के लिए अलग और 2020 वालों के लिए अलग और 2021 वालों के लिए अलग अलग रूल लगाया जाता है, तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज अवश्य मिल जाएगा, ठीक है। बाकी वैसे भी आपको 85 और आप फीमेल्स हो तो आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट कॉलेज तो मिल ही जाएगा। वैसे भी बीएससी नर्सिंग में काउंसलिंग कब चालू होगी? आज या कल में जल्द ही चालू हो जाएगी भाई, राहुल सिंह सोलंकी जल्द ही चालू होने वाली है। सर मैंने फॉर्म भर दिया बट एप्लीकेशन आईडी नहीं मिला, सिर्फ ट्रांजैक्शन आईडी मिला है। सर पता करके फॉर्म भरा या नहीं भरा? तो दोस्त अमेजिंग फैक्ट्स आप एक बार कांटेक्ट कर लीजिए, हमें TELEGRAM पर या इंस्टाग्राम पर कहीं भी कांटेक्ट कर लीजिए, आपको हम पूरी समस्या का समाधान दे देंगे। फॉर्म फिलअप करने की प्रोसेस हम आपको बता चुके हैं। सर मेरा 96 E W S S M S college मिल जाएगा भाई, 96 होने के बावजूद भी क्या पूछ रहा है, मिल जाएगा एस एम एस, ठीक है। क्या एस एम एस नहीं है, वैसे वो होता है जयपुर का कॉलेज है, एस एम एस नहीं है। एस एम एस तो वो बस बी एस नर्सिंग वगैरह के लिए है। एस एम एस कॉलेज में जी एन एम भी होता है क्या भाई? वो एस एम एस नहीं, सौ परसेंटेज मिलेगी पक्का, बट अपनी होम डिस्ट्रिक्ट वाली कॉलेज लेना एंड मत ले। क्या बोलना चाहते हो आपके पास? ठीक है सर, मेरे ट्वेल्थ में 92 परसेंट मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या? मिल जाएगा अगर आप बायो सब्जेक्ट से हो तो, बायो से हो तो मिल जाएगा। ओके, और गवर्नमेंट कॉलेज कौन कौन से वीडियो आपको मिल जाएगा। पिछली कट ऑफ क्या रही थी? पिछली कट ऑफ एसटी की कमी रही थी, लगभग सेवेंटी बॉयज आप हैं, वो बॉयज के आसपास सेवेंटी के आसपास आपकी पिछली कट ऑफ रही थी, और उसी के ऊपर मैं आपको जल्द ही वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपका आप कमेंट करिएगा, आपके कमेंट का रिप्लाई देने की मैं पूरी कोशिश करूंगा, और जल्द ही कल सुबह आपको इसी टाइम वीडियो मिलने वाला है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर।